क्या पूछा जा रहा है? पूछा जा रहा है ई वेस्ट रिसाइकलिंग पार्क बनाया जाएगा, फॉरेस्ट गार्ड 2022। कह रहा हूं ना, ये जो सेशन है ये करंट और स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से है। ई वेस्ट रिसाइकलिंग जो पार्क है बनाया जाएगा जयपुर में, अजमेर में, बीकानेर में या अलवर के अंदर। तो याद रखिएगा जयपुर। ई वेस्ट रिसाइकलिंग जो पार्क है वो बनाया जाएगा कहां पर? याद रखिएगा जयपुर में। ऑप्शन नंबर है ए। जयपुर के अंदर याद रखिएगा मानसरोवर, और मानसरोवर के अंदर है आपके याद रखिएगा सिटी पार्क। कौन सा पार्क है? याद रखिएगा सिटी पार्क। जयपुर के अंदर जो प्रताप नगर है यहां पर है याद रखिएगा कोचिंग हब। यहां पर क्या बनेगा? याद रखिएगा कोचिंग हब, ठीक है, इंपॉर्टेंट। इसके अलावा जयपुर के अंदर जो किशन बाग है यहां पर है याद रखिएगा डेजर्ट पार्क। तो ई वेस्ट रिसाइकलिंग पार्क जयपुर के अंदर, जयपुर के प्रताप नगर में बनेगा कोचिंग हब, मानसरोवर में है सिटी पार्क, और किशन बाग के अंदर क्या है? डेजर्ट पार्क, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए is correct answer. अगला, अगला है राजस्थान के पहले आयुर्वेदिक चिकित्सा स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र की आधारशिला मुख्यमंत्री द्वारा कहाँ रखी गई? यानी राजस्थान के प्रथम आयुर्वेद चिकित्सा स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र की जो आधारशिला है वो मुख्यमंत्री द्वारा कहाँ रखी गई? तो याद रखिएगा वो है खमनोर। खमनोर जो है याद रखिएगा ये है आपके राजसमंद में। खमनोर कहाँ पर है? याद रखिएगा राजसमंद के अंदर, ठीक है। हाँ, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? C is correct answer, Khamnor Rajsamand, ठीक है। और राजसमंद के अंदर ही है आपके नाथद्वारा, ठीक है। नाथद्वारा जहाँ की कौन सी गणगौर प्रसिद्ध है? याद रखिएगा गुलाबी गणगौर। राजसमंद के अंदर ही स्थान है आपके कांकरोली, याद रखिएगा जेके टायर ट्यूब कारखाना है यहाँ पर, जेके टायर ट्यूब कारखाना। अगला, अगला है नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन। अगला पूछा जा रहा है आपको राष्ट्रीय स्तर पर फोरेंसिक साइंस संस्थान जो है वो शुरू किया जाएगा। राष्ट्रीय स्तर पर फोरेंसिक साइंस संस्थान शुरू किया जाएगा कहां पर? तो याद रखिएगा जोधपुर। कहां शुरू किया जाएगा? याद रखिएगा जोधपुर। जोधपुर के अंदर ही याद रखिएगा मंडोर में जो कृषि विश्वविद्यालय है, कृषि विश्वविद्यालय, यहीं पर याद रखिएगा प्रथम प्रथम किसान कॉल सेंटर स्थापित किया गया है अभी हाल ही में, प्रथम किसान कॉल सेंटर याद रखिएगा कहाँ स्थापित किया गया? जोधपुर के अंदर मंडोर कृषि विश्वविद्यालय में। मंडोर जो है याद रखिएगा इसका जो प्राचीन नाम है वो है आपके मांडवीयपुर। मंडोर का प्राचीन नाम क्या है? याद रखिएगा मांडवीयपुर। ठीक है, option number A is correct answer, Jodhpur. चलिए अगला है, अगला लीजिए, अगला क्वेश्चन है महाराणा प्रताप खेल पुरस्कार किन वर्षों के दौरान में प्रारंभ किया गया? यानी महाराणा प्रताप खेल पुरस्कार, देखिए इस पुरस्कार की जो शुरुआत है वो हुई थी आपके 1982 टू 83, और जब इस पुरस्कार की शुरू हुई थी यानी महाराणा प्रताप खेल पुरस्कार की जब शुरुआत हुई तो प्रारंभ के अंदर इसके अंदर जो पुरस्कार दिया जाता था वो 1 लाख रुपए, लेकिन 2022 के अंदर इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है तो याद रखिएगा 5 लाख रुपए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। महाराणा प्रताप खेल पुरस्कार एक तो कब शुरू हुआ तो याद रखिएगा 1982 टू 83, और जब प्रारंभ किया गया उस समय कितनी धनराशि तो याद रखिएगा 1 लाख रुपए, लेकिन वर्तमान के अंदर कितनी दी जाती है याद रखिएगा 5 लाख रुपए। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहां हो जाएगा B is a correct answer, Maharana Pratap खेल पुरस्कार। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला है दो खेल पुरस्कारों में गुरु वशिष्ठ पुरस्कार और महाराणा प्रताप पुरस्कार के लिए पुरस्कार जो राशि है 1 लाख से बढ़ाकर खाली जगह कर दिया गया। देखिए दो पुरस्कार हैं, एक तो अभी हमने पढ़ा है महाराणा प्रताप खेल पुरस्कार, और जैसा कि हमने ये भी पढ़ लिया कि महाराणा प्रताप जो खेल पुरस्कार है इसकी शुरुआत 1982 टू 83, और एक पुरस्कार है आपके सामने गुरु वशिष्ठ, गुरु वशिष्ठ पुरस्कार, और ये जो गुरु वशिष्ठ पुरस्कार है इसकी जो शुरुआत है वो हुई है आपके 1985 टू 86, और इन दोनों ही पुरस्कारों के अंदर प्रारंभ में 1 लाख रुपए थे, लेकिन अब इन दोनों के अंदर बढ़ाकर कितने कर दिए हैं, 5-5 लाख रुपए, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, D is the correct answer, याद रखिएगा। तो महाराणा प्रताप खेल पुरस्कार शुरुआत 1982 टू 83, और गुरु वशिष्ठ जो पुरस्कार है याद रखिएगा 1985 टू 86। ठीक है, चलिए अगला, अगला है राजस्थान राज्य में <clears throat> पहला द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ था? राजस्थान राज्य में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ? तो याद रखिएगा कर्ण सिंह को। प्रथम जो पुरस्कार है वो किसे प्राप्त हुआ था? याद रखिएगा कर्ण सिंह। ऑप्शन नंबर है ए is a correct answer. अगला देखिए, अगला है अटल सेवा केंद्र का नया नाम दिया गया है, अटल सेवा केंद्र। अब ये तो यहाँ की स्थानीय सरकार पर है, जब यहाँ पर बीजेपी सरकार होती है तो नाम हो जाता है अटल सेवा केंद्र, जैसे ही कांग्रेस आती है नाम हो जाता है राजीव गांधी सेवा केंद्र। ठीक है, हम्म, बस वो बोर्ड पर लिखे हुए नाम ही चेंज होते हैं केवल। हाँ, सेवा केंद्र वही है, या तो आगे अटल लग जाएगा या फिर राजीव गांधी। ठीक है, और वो जिसकी सरकार। तो अटल सेवा केंद्र को नया नाम क्या कर दिया गया? याद रखिएगा राजीव गांधी सेवा केंद्र। ठीक है, पहली बार 2012 में शुरू हुआ था ये। 2012 के अंदर राजीव गांधी सेवा केंद्र के नाम से शुरू हुआ, 2014 में नाम बदला, फिर सरकार आई फिर नाम बदल गया, फिर सरकार आई फिर नाम बदल गया, बस प्रोसेस चल ही रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? हाँ, बी is correct answer. ठीक है, याद रखिएगा। अगला, अगला है, अगला क्वेश्चन, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी को राज्य में लोकप्रिय बनाने के लिए सरकार ने राजस्थान में विज्ञान केंद्र और विज्ञान पार्क स्थापित किए हैं। उन सही स्थानों को पहचानिए जहां पर विज्ञान पार्क अब तक स्थापित किए गए हैं। देखिए, विज्ञान और प्रौद्योगिकी को राज्य में लोकप्रिय बनाने के लिए सरकार ने राजस्थान में विज्ञान केंद्र भी स्थापित किए हैं तथा विज्ञान पार्क भी स्थापित किए हैं, लेकिन हमें उन स्थानों को पहचानना है जहां पर विज्ञान पार्क अब तक स्थापित किए गए हैं। तो आप कहेंगे सर एक तो है जयपुर, एक है आपके नवलगढ़, नवलगढ़ जो कि झुंझुनू में आता है, ठीक है, और एक है आपके झालरापाटन जो कि कहाँ है, झालावाड़। यानी कि ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने सी is a correct answer, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला, अगला है नॉर्वे सरकार के सहयोग से राजस्थान सरकार ने जीवन धारा बैंक निम्न की उपलब्धता के लिए स्थापित किया है। नॉर्वे सरकार के सहयोग से राजस्थान सरकार ने एक बैंक स्थापित की है जिसका नाम है जीवन धारा, निम्न की उपलब्धता के लिए स्थापित की है। जीवन धारा बैंक का संबंध किससे है? जीवन धारा बैंक, देखिए यहां से फैक्ट तो काफी सारे बनेंगे। जैसे एक तो ये बन जाएगा कि जीवन धारा जो बैंक है ये कब स्थापित हुई, तो याद रखिएगा जीवन धारा बैंक है 2015। अच्छा, किसके सहयोग से है, तो याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हो जाएगा, नॉर्वे सरकार। कौन सी सरकार है? नॉर्वे सरकार। अब इंपॉर्टेंट है, किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा, शिशुओं के लिए मां के दूध हेतु। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इज़ करेक्ट आंसर. लेकिन जब आप ऑप्शनों को पढ़ते हैं तो चारों ही लगते हैं, लेकिन याद रखिएगा जीवन धारा जो बैंक है जिसकी शुरुआत 2015 के अंदर राजस्थान सरकार द्वारा नॉर्वे सरकार के सहयोग से की गई, जिसका उद्देश्य है शिशुओं के लिए मां के दूध हेतु। ऑप्शन नंबर क्या है? डी। ठीक है, याद रखिएगा। अगला पूछा जा रहा है, राजस्थान में टीडी नियंत्रण पुस्तक का विमोचन किसने किया? देखिए हमारे राजस्थान में वैसे एक अभियान भी चलता है और वो है आपके टीडी नियंत्रण अभियान। टीडी का एक बार बहुत ज्यादा हमला हुआ था किसान भाइयों पर, है ना, उधर पाकिस्तान से आई थी ये टीडी। तो आपको पता हो तो राजस्थान के अंदर टीडी नियंत्रण अभियान चलाया गया था 2020 के अंदर, और इसी प्रकार की राजस्थान में टीडी नियंत्रण पुस्तक का विमोचन किसने किया था? याद रखिएगा लालचंद कटारिया ने। ऑप्शन नंबर क्या है? A is correct answer. ठीक है, याद रखिएगा, इस समय कृषि मंत्री थे लालचंद कटारिया। लीजिए अगला, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है? देखिए पूछा जा रहा है भूजल प्रबंधन के लिए हेलीबोर्नी सर्वेक्षण तकनीकी का जो प्रारंभ है वो राजस्थान के किस जिले में किया गया है? भूजल प्रबंधन के लिए याद रखिएगा वो है आपके option number A is correct answer, Jodhpur. अगला, अगला क्वेश्चन लीजिए, पूछा जा रहा है आपको राजस्थान में hydrology, hydrology and water management institute अवस्थित है। राजस्थान के अंदर हाइड्रोलॉजी एंड वाटर मैनेजमेंट जो इंस्टीट्यूट है वो कहाँ अवस्थित है? याद रखिएगा वो है आपके बीकानेर के अंदर, बीकानेर में। और बीकानेर के अंदर एक स्थान बहुत और प्रसिद्ध है और वो है जोहड़ बीड़। याद रखिएगा राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र है यहाँ। अक्सर पूछा जाता है कि ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है, याद रखिएगा बीकानेर के अंदर। ठीक है, ऑप्शन नंबर है सी is a correct answer. ठीक है, अगला लीजिए, अगला क्वेश्चन है राजस्थान की पहली जनजाति बालक हॉकी अकादमी कहाँ स्थापित है? प्रथम जनजाति, और वो भी बालक से संबंधित हॉकी जो अकादमी है वो आपके कहाँ स्थापित? तो याद रखिएगा वो स्थापित की गई है उदयपुर।
Option number A is correct answer, याद रखिएगा उदयपुर। इसके अलावा एक और क्वेश्चन बताइए आप कि राजस्थान का प्रथम प्रथम आदिवासी साक्षर जिला कौन सा है? प्रथम आदिवासी साक्षर जिला बताइए, ये भी एक स्टैटिक्स प्रकार से क्वेश्चन है। अगला अगला है राजस्थान खादी एवं ग्राम उद्योग बोर्ड कहाँ है? जयपुर के अंदर। द्वारा खादी प्लाज्मा का निर्माण कहाँ किया जाएगा? खादी प्लाज्मा का निर्माण कहाँ किया जाएगा? याद रखिएगा जयपुर के अंदर। ऑप्शन नंबर है A is a correct answer. लीजिए अगला, अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि राजस्थान का प्रथम अस्थि बैंक कौन से शहर में शुरू हुआ है? ये पीटीआई के एग्जाम में आया। राजस्थान का प्रथम अस्थि बैंक याद रखिएगा कोटा के अंदर, कोटा के अंदर अस्थि बैंक। इसके अलावा याद रखिएगा कोटा के अंदर एक ऑक्सीजोन पार्क, कौन सा पार्क विकसित हुआ है? याद रखिएगा ऑक्सीजोन पार्क। यहां पर राज्य का चौथा बायोलॉजिकल पार्क अभेड़ा पार्क भी विकसित हुआ है। यहां पर राजस्थान का प्रथम स्नेक पार्क भी स्थापित किया गया है। यहीं पर राजस्थान की प्रथम वाटर सफारी स्थापित है कोटा के अंदर। चारों ही इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेंगे। चलिए अगला, अगला है प्राकृतिक बचाव केंद्र एवं पक्षी विहार जल्द कहाँ बनेगा? प्राकृतिक बचाव केंद्र और पक्षी विहार जो है वो जल्दी कहाँ बनेगा? तो वो धोरी मन्ना। और धोरी मन्ना कहाँ पर है? याद रखिएगा बाड़मेर के अंदर। बाड़मेर के अंदर आलम जी का धोरा है ना, घोड़ों का तीर्थ स्थल भी बोलते हैं, वैसे बाड़मेर के अंदर ही है ये धोरी मन्ना, याद रखिएगा। ठीक है, अगला, अगला है आपके सामने राजस्थान के किस शहर में राष्ट्रीय संचारी रोग केंद्र एनसीडीसी स्थित है? राष्ट्रीय संचारी रोग केंद्र जो है वो कहाँ स्थित है? याद रखिएगा अलवर के अंदर। ये सब स्टैटिक्स प्रकार के क्वेश्चन है, करंट विषय से संबंधित। अगला, अगला है आपके सामने राजस्थान सरकार ने पर्यावरण संरक्षण के प्रति आम जन को शिक्षित व जागरूक करने के उद्देश्य से किन वाटिकाओं का निर्माण कार्य एक जुलाई से आरंभ किया था? यानी कि राज, जो राजस्थान सरकार है उसने पर्यावरण संरक्षण के लिए आम जन को शिक्षित और जागरूक करने के उद्देश्य से किन वाटिकाओं का जो निर्माण है वो एक जुलाई, एक जुलाई 2022 से शुरू किया है। तो याद रखिएगा वो है लवकुश वाटिका।
कौन सी वाटिका है? याद रखिएगा लव कुश वाटिका। और अभी जैसे पर्यावरण संरक्षण के लिए आपको पता हो तो सरकार ने बजट में कहा था कि हाँ वृक्षारोपण का जो महाअभियान होगा उसके तहत सात करोड़ से अधिक पौधे लगाए जाएंगे। ठीक है, तो उस हिसाब से आपको पता भी है कि अलग-अलग नाम से अलग-अलग अभियान शुरू हुए हैं। हाँ, एक पेड़ माँ के नाम, एक पेड़ एक जिंदगी, इस प्रकार से। तो वो क्वेश्चन बनेंगे इंपॉर्टेंट। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य सड़क सुरक्षा संस्थान राजस्थान के किस शहर में स्थापित किया जाएगा? याद रखिएगा वह है आपके जयपुर। सड़क सुरक्षा, road safety, road safety institute Jaipur. अगला, अगला है राजस्थान में पेरा खेल अकादमी की स्थापना किस स्थान पर की जाएगी? वैसे आपको पता होगा राजस्थान के अंदर पेरा खेल अकादमी की बात करेंगे तो दो है, एक तो आपके जोधपुर में और एक जयपुर में स्थापित। ठीक है, दो जगह बात की थी पिछली सरकार ने। यहां पर ऑप्शन में है जोधपुर, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी is correct answer, याद रखिएगा। ठीक है, लीजिए अगला, अगला क्वेश्चन है राजस्थान में ऑक्सीजोन पार्क कहां विकसित किया जा रहा है? बताइए, ऑक्सीजोन जो पार्क है वो कहां विकसित किया जा रहा है? हालांकि अब तो विकसित कर दिया है और वो आप क्या पढ़ते हैं, कोटा, याद रखिएगा। अब एग्जाम के अंदर आएगा आगामी अभेड़ा पार्क। कौन सा पार्क आएगा? अभेड़ा। अगला, अगला है राजस्थान के किस क्षेत्र में पंधारी के मोदक मिष्टान प्रसिद्ध हैं? पंधारी के मोदक, वैसे पूछा यह जाता है पंडारी मोदक, पंडारी मोदक कहाँ के? याद रखिएगा बीकानेर। जिसे <clears throat> बताएगा खीर मोहन कहाँ के प्रसिद्ध है? खीर मोहन, खीर मोहन। अगला, बीकानेर की किस राजकुमारी को निशानेबाजी के लिए 1968 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? याद रखिएगा राज्यश्री कुमारी। ऑप्शन नंबर है C is correct answer, Rajyashri Kumari. ठीक है, अगला देखिए, अगला है राजस्थान के किस जिले में एक युद्ध संग्रहालय की स्थापना अगस्त 2015 में की गई? युद्ध संग्रहालय बोले तो वार म्यूजियम, और वार म्यूजियम की जो स्थापना है वो है आपके कहां पर, याद रखिएगा जैसलमेर। और अभी हाल ही के अंदर जो बजट आया है उसके अंदर याद रखिएगा जैसलमेर के अंदर ही आपके स्थापित होगा open rock museum, open rock museum, Khamba fort Jaisalmer. कौन सा फोर्ट है? खांबा फोर्ट जैसलमेर, जहां पर याद रखिएगा फॉसिल्स पार्क भी स्थापित होगा। ये अभी वर्तमान की सरकार द्वारा घोषित है। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? D is a correct answer, D is a correct answer. ठीक है, लीजिए अगला, अगला है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित क्षेत्रों में से लिम्बाराम प्रसिद्ध नाम किससे संबंधित है? लिम्बाराम, आप कहेंगे सर ये खिलाड़ी हैं और इनका संबंध कौन से खेल से है? तीरंदाज हैं ये, याद रखिएगा तीरंदाज। ऑप्शन नंबर यहां पर क्या हो जाएगा, याद रखिएगा सी इज करेक्ट आंसर, तीरंदाज हैं ये। ठीक है, अगला, वर्ष 2018 में <clears throat> राजस्थान IT दिवस कब से कब तक मनाया गया? कब से कब तक मनाया गया था राजस्थान IT दिवस? तो याद रखिएगा 19 मार्च से लेकर 21 मार्च 2018। अगला लीजिए, अगला है विख्यात महिला समाज सुधारक छगनबेन राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित थी? अब यहां ऑप्शन की हम बात करेंगे तो जोधपुर हो जाएगा। बाकी ये जैसे ही नाम आया आपके जहन में छगनबेन, आपके दिमाग में आ गया होगा। ठीक है, लेकिन वर्तमान 50 जिलों के अकॉर्डिंग हम बात करेंगे तो इनका संबंध जिस क्षेत्र से है वो है फलोदी। कौन से जिले से है? फलोदी। लीजिए अगला है छगनबेन ने सर्वोदयी गतिविधियों के राजस्थान के किस क्षेत्र को चुना है? तो खिंचन। खिंचन वर्तमान के अंदर याद रखिएगा कौन से जिले में है? फलोदी। छगनबेन की विशेष बात याद रख लीजिए, राजस्थान की प्रथम महिला सरपंच है ये, राजस्थान की प्रथम महिला सरपंच कौन सी महिला बनी थी? तो याद रखिएगा छगनबेन, राजस्थान की प्रथम महिला सरपंच। ऑप्शन नंबर क्या है? याद रखिएगा सी इज करेक्ट आंसर. ठीक है, अगला अगला है, जोधपुर का लोकप्रिय नाम क्या है? जोधपुर का लोकप्रिय नाम क्या है? पीली नगरी, गुलाबी नगरी, नीली नगरी या श्वेत नगरी? तो आप कहेंगे सर वो है ब्लू सिटी। ब्लू सिटी बोले तो नीला शहर, यानी कि नीली नगरी, याद रखिएगा। पीली नगरी किसे कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर वो है जैसलमेर। वो कौन है? जैसलमेर। गुलाबी नगरी किसे कहते हैं? तो आप कहेंगे सर वो है जयपुर। श्वेत नगरी किसे कहते हैं? तो आप कहेंगे सर वो है उदयपुर। और यहां पूछा गया जोधपुर, तो याद रखिएगा नीली नगरी, ऑप्शन नंबर सी। अगला, अगला है, झीलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है। झीलों की जग-, नगरी बोल दीजिए या फिर सफेद शहर कह दीजिए, व्हाइट सिटी किसे कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर उदयपुर। ऑप्शन नंबर क्या है? D is correct answer, Udaipur को याद रखिएगा, ठीक है। अगला, अगला है, निम्न प्रसिद्ध गजल गायकों में से कौन राजस्थान से संबंधित हैं? अनूप जलोटा, जगजीत सिंह, गुलाम अली या पंकज उधास? तो आप कहेंगे सर वो है आपके जगजीत सिंह, जिनकी जन्मस्थली जो है वो गंगानगर जिला है। अगला लीजिए, अगला है, विख्यात गजल गायक जगजीत सिंह का पैतृक निवास निम्न में से कौन सा था? पटियाला, गंगानगर, मुंबई या फिर लखनऊ? तो आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर है बी, याद रखिएगा श्री गंगानगर, ठीक है, ठीक है। लीजिए अगला।